नमस्ते एन वेलकम टू हिंदुस्तानी तड़का आज हम बनाएंगे डोसे का मसाला यानि की मसाला डोसा के लिए आलू कैसे तयार करें और इसके लिए सबसे बेसिक चाहिए हमें बॉयल्ड आलू और चात में चाहिए कटा हुआ प्याज अद्रक और लहसन उचा हुआ और हमें चाहिए कड़ी पत्ता धनिया पत्ता बाकी इंगिरिंट्स के लिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है अब से पहले हम गरम करेंगे कड़ाही में और उसके अंदर डालेंगे जीरा फिर हम डालेंगे राई के दाने यनिकी मस्टर्ड सीट्स और हम डालेंगे हींग चना दाल और इसे दो तीन मिनट तक पकने देंगे फिर डालेंगे कटा हुआ प्याज प्याज को हमें जादा नहीं बूनना है बस थोड़ा सा बून जाएगा ये हलका सा गुलाबी हो और उससे थोड़ा सा जादा पकेगा बस इतना ही बूनना है अब हम डाल देंगे कड़ी पत्ते, कड़ी पत्ता पहले ओल में नी डाला कि वो स्प्लाटर होता है, फिर डाल दिया है स्लिट किया हुआ ग्रीन चिली, इसे भी सॉटे कर लीजे, अब एड़ करेंगे जिंजर कारलिक, इसे भी 30 सेकंड्स तक भून लेंगे, अब हम एड़ करेंगे इसके अंदर एक कप पानी, पानी इसलिए कि हमारा जो मिक्षर होगा वो अच्छा रेडी होगा और मसाले जलेंगे नहीं, साथ में इमली का पानी, आधा कप, हल्दी चमच, आधा चमच, और हम डालेंगे आधा चमच, लाल मिर्च पावडर और इसे म मिला लेंगे, अब हम इसके अंतर एड़ कर देंगे हमारा बॉइल करके टुकरों में हाथ से तोड़ा हुआ आलू, और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, फिर एड़ करेंगे नमक, अकॉर्डिंग टेस्ट, और इसे अच्छी तरीके से मिला लीजिए, अब इस तरह से मिक्स करने के बाद, इसके ऊपर आप धनियाप पती से इसे गार्निश कर सकते हैं, लाइक सो, रेडी हो चुका है हमारा मसाला डोसा का मसाला, तो आईए बनाते हैं डोसा, परफेक्ट बैटर बनानी की रेसिपी नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, इसे हम सर्ब करेंगे सांबर और चटनी के साथ, सांबर का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और साथी साथ चटनी पर लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो यह complete plate ready है इसे आप अपने घर में try करिए पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को एक like कीजे हमारे चैनल को subscribe कीजे Thank you for watching